राजस्थान में राष्ट्र निर्माण अभियान के अंतर्गत राष्ट्र निर्माण यात्रा ये चल रही है।
Sadhguru Designer Wedding Collection, handpicked fabrics and premium brands. Sadhguru Store, Nagina Bagh, Ajmer.
और ये तेईस जिलों में जाएगी, तेईस मार्च तक चलेगी। दो चरणों में ये होगी। पहला चरण आठ मार्च को कोटा में पूरा होगा, फिर होली अवकाश के कारण पाँच दिन का ब्रेक रहेगा, फिर चौदह मार्च से लेकर बाईस मार्च तक टोंक पहुंचेगी और तेईस मार्च को जयपुर में शहीद भगत सिंह के बलिदान दिवस के अवसर पर होगा इसका समापन। और ये समापन इंकलाब जिंदाबाद के नारों के साथ होगा। इस यात्रा में अभी तक सीकर, चूरू, हनुमानगढ़, गंगानगर, बीकानेर, नागौर, जोधपुर, पाली और ये अजमेर जिला है। आज फिर ये पहुंचेगी भीलवाड़ा, राजसमंद और उदयपुर। उसके बाद शुरू होगा चित्तौड़, बारा और कोटा। तो पहला चरण इस ढंग से चलेगा।
इस यात्रा का उद्देश्य क्या है? क्या?
ये यात्रा जो दिल्ली की जनता ने वहां के विधानसभा चुनाव में संदेश दिया, उसके कुछ पॉइंट से प्रमुख। पहला, वहां की जनता ने संदेश दे दिया देश भर में कि अब गाली गलौच, एक दूसरे को नीचे दिखाना, एक दूसरे की आलोचना करके राज लेना, अब ये नहीं चलेगा। अब काम के आधार पर मिलेगा राज। इसलिए <clears throat> काम के आधार पर राज, ये नई बात दिल्ली ने जो संदेश दिया उसके अनुसार ये जन जन तक पहुंचे, पहला काम। दूसरा काम, अभी जनता की गाढ़ी कमाई में से जो टैक्स लिया जाता है वह हमारे विशिष्ट जनों के लिए उनकी सुविधाएं और उनकी सुरक्षा उस पर ही खर्च होता है। ये टैक्स दाताओं के साथ अन्याय है, इसलिए टैक्स दाता टैक्स का हिसाब लेना सीखे और दिल्ली में जो काम किया जनता की गाढ़ी कमाई के टैक्स के द्वारा सरकारी स्कूलों को ऐसा बना दिया कि प्राइवेट स्कूल पीछे छूट गए। यानी जहां लाखों रुपए अच्छी शिक्षा के लिए खर्च करने पड़ते थे, आज उसकी जरूरत दिल्ली में नहीं है। इसलिए ये संदेश हो गया। दूसरा, जो टैक्स पेयर है उसको बाईस हजार लीटर पानी, 200 यूनिट बिजली, ये फ्री। प्रमाण पत्र के लिए किसी को चप्पल और जूतियां तोड़ने की जरूरत नहीं। प्रमाण पत्र पहुंचते हैं घर घर। और मोहल्ला क्लिनिक में जिसको भी तुरंत आवश्यकता है वो उसको पास में ही जाना पड़ता है, दस रुपए किराए में चल जाता है। ये बड़ी बात है। ये जो काम किए इस टैक्स की राशि के द्वारा, एक संदेश ये कि पूरे राजस्थान में ही नहीं पूरे हिंदुस्तान में इस ढंग का मॉडल हो, इस संदेश को पहुंचाना। और इस संदेश के अलावा तीसरा संदेश, आजादी के बहत्तर वर्ष बाद भी लोगों में आय की असमानता बहुत बढ़ी है। और सबसे बड़ी बात यह, जो आज पैदा करता है वो भी पिट रहा है, जो उपभोक्ता है वो भी लुट रहा है। तो दोनों की पिटाई और लुटाई ये बंद होनी चाहिए। और इसमें एक उदाहरण दूंगा, अजमेर में मूंग है, एक किलो मूंग सरकार खरीदती है सत्तर रुपये पचास पैसे में, उपभोक्ता को एक किलो दाल के देने पड़ते हैं एक सौ पच्चीस रुपये तक। सरकार जब विदेशों से दाल मंगाती है तो दाम चुकाती है एक सौ चार रुपये एक किलो के। ये अन्याय है। इसलिए एक किलो मूंग की दाल बनाने में दस रुपये अधिकतम खर्च हो सकता है लाभ सहित, क्योंकि एक मूंग के दो टुकड़े करने होते हैं। तो आज जो पैदा कर रहा है वो घाटे में है, उपभोक्ता वो घाटे में है, केवल चंद बिचौलिए है वे ही पांचों उंगली घी में रखते हैं। इसलिए जो बड़े बड़े ये धन्ना सेठ है, जिनमें कोई अजमेर वाला नहीं आता, ये सब बड़े धन्ना सेठ है। आज इसी के साथ दूसरा जो काम हुआ मनरेगा में, जो श्रमिकों को रोजगार देने की गारंटी बात की दो हज़ार पाँच के कानून से, पंजीयन तो कराया जाता है लेकिन न काम दिया जाता न भत्ता दिया जाता। तो काम नहीं तो भत्ता दो, ये भी अभी नहीं हो रहा है। तीसरा, आज गांव तक जो छोटे दुकानदारों की चैन थी उसको खत्म किया जा रहा है। इसका स्थान ले रहे हैं बड़े बड़े धन्ना सेठ जो सरकार के चहेते हैं, लेकिन वो भूल जाते हैं उनके आगे भी हम कभी ट्रंप को बुलाते हैं, कभी किसी और को बुलाते हैं। और भाई चिड़िया चुगने आती है, पूंछ कटाने नहीं। तो कोई भी आएगा तो कोई हमारे भले के लिए थोड़ी आ रहा है, इसलिए वो खुद के भले के लिए आते हैं। तो ये बड़े सेठों को भी और बड़े सेठ विश्व दुनिया के वो उनको निकलेंगे। ये जो व्यवस्था चल रही है इस व्यवस्था को रोकने की जरूरत है। तो विषमता की बढ़ती हुई खाई को धीरे धीरे कम करना ये सबके हित के लिए तो सर्वजना हिताय। और इसमें भारतीय संविधान में जो एक प्रावधान किया है कि विषमता को कम, कम करने के लिए राज्य काम करेगा या नीति निर्देशक तत्व में लिखा हुआ है, सरकार उस पर काम नहीं करती। जो संविधान की सौगंध खाते हैं वे भी अलग हो जाते हैं। और अभी अभी राजस्थान में दो दिन से ओलावृष्टि हो रही है, किसानों की फसलें चौपट हो रही है, बीमा कंपनियां वे प्रीमियम लेने में तो आगे रहती है, क्लेम देने में पीछे हटती है। हमारी मांग है कि जिस प्रकार की ओलावृष्टि हुई उसमें जितनी भी किसान की फसल को हानि हुई, उस हानि के आकलन के लिए तीन दिन में काम पूरा किया जाए, सात दिन में उनको भुगतान किया जाए उनकी घाटे की भरपाई के लिए। और इस आकलन के लिए बनाई जाए पांच व्यक्तियों की विशेषज्ञ समिति, जिसमें पटवारी हल्का, कृषि पर्यवेक्षक, ये दो सरकारी प्रतिनिधियों, ग्राम पंचायत का सरपंच और ग्राम सेवा सहकारी समिति का अध्यक्ष, ये दो जनप्रतिनिधियों और एक पीड़ित और प्रभावित किसान, वो भी इनके बीच में रहे तो आकलन ठीक होगा। आज तो जिनका नुकसान होता है फसल का, न तो उनसे पहले पूछा जाता कि तुम्हारा नुकसान कितना हुआ, और न आकलन के बाद में बताया जाता कितना तुम्हारा हमने नुकसान लिखा है। तो ये जो अपारदर्शी व्यवस्था है, इसको पारदर्शी करें, उत्तरदायी व्यवस्था बढ़ाएं। इसके लिए राज्य सरकार को चाहिए कि अभी से ही प्रभारी मंत्री, प्रभारी सचिव सबको अपने अपने जिलों में भेजे और उनसे कहे तीन दिन में खेतों तक पहुंचो और नुकसान का सर्वे लाओ, हम तत्काल मौके पर ही भुगतान करेंगे। इसकी आवश्यकता है। तो आज जो भी पीड़ित है उसको न्याय देने के लिए सरकार आगे बढ़े।